इंटरनेट पर हमेशा कुछ न कुछ नया इन्वेंट होता रहता है और समय समय पर हमारे सामने ऐसे ऐसे टूल्स उभर कर आते रहते हैं जो कि हमारे करियर को एक नया आयाम दे देते हैं, जैसे फोटोशॉप के आने से photo editing के बारे में लोगों जानने लगे। कुछ इसी प्रकार canva भी एक ऐसा टूल है जिसकी डिमांड आज के समय में काफ़ी अधिक है। इसीलिए वर्तमान में हर एक इंटरनेट यूजर्स जो photo editing, graphic designing जैसे चीज़ों में काफ़ी रुचि रखते हैं, उनको canva क्या है के बारे में जरूर जानना चाहिए, क्योंकि आज के समय में canva से भी अच्छा खासा पैसा कमाया जा सकता है। नमस्ते दोस्तों, अगर आप इस इंटरनेट की दुनिया के बारे में जानने में रुचि रखते हैं तो ऐसा नहीं हो सकता है कि आपने canva का नाम नहीं सुना होगा, क्योंकि वर्तमान समय में canva बहुत ही प्रसिद्ध कंपनी के रूप में उभर कर आई है, जिसकी वैल्यूएशन आज के समय में लगभग 40 बिलियन यूएस डॉलर है। लेकिन दुख इस बात से होता है कि आज भी बहुत ही कम इंटरनेट यूजर्स को canva के बारे में पता है। canva क्या होता है, canva से पैसे कमाए, canva का इस्तेमाल कैसे करें इत्यादि जानकारी विस्तार से जानने वाले हैं। canva एक बेहद ही पॉपुलर graphic designing प्लेटफॉर्म है, जिसे 28 जून 2012 को मेलानी पर्किंस, क्लिफ ओब्रेक्ट और कैमरून एडम्स नामक तीन व्यक्तियों ने मिलकर स्थापित किया था। canva की मदद से हम ऑनलाइन कंप्यूटर, मोबाइल में सोशल मीडिया के लिए graphics, poster, YouTube thumbnail, desktop wallpapers इत्यादि design कर सकते हैं। इस canva में हमें अलग अलग प्रकार के ऐसे फीचर्स और टेम्पलेट्स मिलते हैं जिनकी मदद से हम बहुत ही कम समय में visual arts, presentation, book covers, infographics, graphs को बना सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री और पेड टूल हैं जो कि आज के समय में वेबसाइट, ऐप और सॉफ्टवेयर के रूप में अवेलेबल है। canva को मुख्य रूप से सभी तरह यूजर्स के लिए 2013 में लॉन्च किया गया था। उस समय canva को इतने अधिक लोग नहीं जानते थे, लेकिन वर्तमान में canva एक बेहतर ऑनलाइन graphic designing प्लेटफॉर्म के रूप में उभर कर आया है, जिसके हर महीने 7.5 करोड़ से भी अधिक एक्टिव यूजर्स मौजूद हैं। Canva app graphic designing platform Canva का ही मोबाइल वर्जन है, जिसे canva कंपनी द्वारा खासकर मोबाइल यूजर्स के लिए बनाया गया है। हर किसी के पास खुद का कंप्यूटर नहीं होता है, लेकिन मोबाइल अवश्य होता है। ऐसे में अगर वह canva का इस्तेमाल करना चाहता है तो इसके लिए वह canva app का उपयोग कर सकता है। वर्तमान समय में canva app के 10 करोड़ से भी अधिक डाउनलोड्स प्ले स्टोर पर मौजूद है। canva आज के समय में सबसे बेहतर graphic designing टूल के रूप में उभर है, क्योंकि इसमें हमें टेम्पलेट्स मिलते हैं जिनकी सहायता से बहुत ही कम समय में आज से संबंधित कार्य को पूरा कर सकते हैं एवं canva का उपयोग बहुत सारे अलग अलग प्रकार के कार्यों को पूरा करने के लिए किया जाता है, जो कि निम्नलिखित है। एक, प्रेजेंटेशन बनाने लिए। अक्सर प्रोफेशनल कार्यों के लिए हमें एक अच्छा प्रेजेंटेशन की जरूरत पड़ती है। canva की मदद से हम प्रोफेशनल प्रेजेंटेशन बड़ी आसानी से तैयार कर सकते हैं।
दो, इन्फोग्राफिक्स बनाने के लिए। इस डिजिटल समय में अगर हम ऑनलाइन काम करते हैं तो हमें अक्सर इन्फोग्राफिक्स की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे में कैनवा मदद से हम इन्फोग्राफिक्स बना सकते हैं। तीन, ग्राफ्स बनाने के लिए। ग्राफ्स एक ऐसा तरीका है जिसकी मदद से हम बड़ी आसानी से डेटा को प्रदर्शित कर सकते हैं। ऐसे में हम कैनवा का उपयोग करके प्रोफेशनल्स ग्राफ्स तैयार कर सकते हैं। चार, यूट्यूब थंबनेल बनाने के लिए। अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो कैनवा की मदद से बड़ी आसानी से आप अपने यूट्यूब वीडियोज के थंबनेल्स को डिज़ाइन कर सकते हैं। पाँच, सोशल मीडिया पोस्ट बनाने के लिए। वर्तमान समय में लगभग हर एक स्मार्टफोन यूजर सोशल मीडिया का उपयोग अवश्य करता है। ऐसे में हमें कई सारे सोशल मीडिया के लिए जरूरी पोस्ट तैयार करना पड़ता है जिसे हम कैनवा की मदद से तैयार कर सकते हैं। कैनवा एक बेहद ही उपयोगी टूल है, इसीलिए हर किसी को इसे इस्तेमाल करना सीखना चाहिए। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।